नमस्कार, वेलकम बैक. सो पिछले वीडियो में हमने बात किया था कि स्ट्रोक या जो लकवा है वो क्यों होता है और ब्रेन में क्लॉट कैसे पहुंचते हैं जिसकी वजह से हाथों में या पाँव में कमज़ोरी आ जाता है। आज हम इस वीडियो के ज़रिए आपसे ये डिस्कस करना चाहेंगे, ये मैसेज देना चाहेंगे कि किसी को लकवा हो जाता है, पैरालाइटिक अटैक आ जाता है तो क्या करना चाहिए। देखिए, ऐसा है, लकवा या पैरालाइटिक का जो अटैक है कोई भी व्यक्ति को किसी भी समय हो सकता है। इसके बारे में जानकारी होना काफ़ी ज़रूरी है और ये एक इतना कैटास्ट्रोफिक इफेक्ट होता है, इसके वजह से जैसे घर में किसी को भी इस तरह का होता है तो उनके जो घर के जो पिलर हैं वो पूरा हिल जाते हैं। उसके वजह से घर में काफ़ी सारा डिस्टर्बेंस आते हैं, क्योंकि आदमी को जिसको इस तरह का लकवा का ट्रीटमेंट नहीं ले पाता है तो परमानेंट ब्रेन डैमेज हो सकता है और उसकी वजह से वो बेड बाउंड या पैरालिसिस, कंप्लीट पैरालिसिस हो सकता है। तो जैसे बताया कि इसका करना क्या चाहिए, किसी को इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो करना है। सबसे पहले ये कि इसको आइडेंटिफाई कैसे करना है वो ज़्यादा ज़रूरी है ना। सो, लकवा या ब्रेन अटैक जो है उसके उसको किसी को इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो उनको हाथों में या पाँव में कमज़ोरी आ सकता है या बेहोशी हो सकता है या मुंह टेढ़ापन हो सकता है। आ, जैसे मैंने इसे दांत देखने के लिए बोलेंगे तो ई करने के लिए बोलेंगे तो आपको पता चल जाए मुंह थोड़ा टेढ़ापन है या तुतलापन आ गया है या बेहोशी हो गया है या चलने में लड़खड़ा के चल रहा है। तो ये सारा जो लकवा के लक्षण होता है और ये फटक से होता है, मतलब सब कुछ ठीक थे और सडनली ये सारा चीज़, ये तकलीफ़ आ गया है। तो ये सारा लक्षण होता है तो आप इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये लकवा हो सकता है और ब्रेन अटैक हो सकता है। इस तरह का तकलीफ़ होता है तो नेक्स्ट करें क्या? तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि आपके नियरेस्ट स्ट्रोक रेडी सेंटर कहाँ पे है। स्ट्रोक रेडी सेंटर का मतलब है कि जहाँ पे स्ट्रोक की कंप्लीट ट्रीटमेंट अवेलेबल है, जहाँ पे न्यूरोलॉजिस्ट है, जहाँ पे इमरजेंसी सर्विस अवेलेबल है, सीटी स्कैन की फैसिलिटी है या एमआरआई की फैसिलिटी है। इससे क्या होता है, आपके जो टाइम जो है काफ़ी सेव हो जाता है। टाइम इसलिए इम्पोर्टेंट है यहाँ पे क्योंकि हम पर्टिकुलर आवर्स तक, मतलब यूजुअली साढ़े चार घंटा तक हम एक इंजेक्शन दे सकते हैं जो ब्रेन में क्लॉट गया है, जो क्लॉट की वजह से स्ट्रोक हुआ है, इसको क्लॉट को डिज़ोल्व करने के लिए, जो क्लॉट को घुलने के लिए एक दवाई दे सकते हैं। सिंपल इंजेक्शन है, साढ़े चार घंटा है, वो भी काफ़ी इफेक्टिव है और उससे क्लॉट घुल जाता है और कंप्लीट रिकवरी होने का चांसेस काफ़ी बढ़ जाता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ना, जैसे साढ़े चार घंटा जो है आपके वहाँ के, आ, वो जितना जल्दी हम वो दवाई देंगे तो इम्प्रूवमेंट के चांसेस भी ज़्यादा होता है। तो आपको जो नियरेस्ट सेंटर है, जो भी हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे आप पहुँचिए और पकड़ लीजिए वो स्ट्रोक रेडी सेंटर नहीं है तो उनको आप उनके डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं, उनसे बोल सकते हैं कि ये लकवा का जैसे अटैक लग रहा है तो हमें न्यूरोलॉजिस्ट या नियर बाय स्ट्रोक सेंटर कहाँ पे है जहाँ पे ये कंप्लीट ट्रीटमेंट दे सकते हैं, उसके पास जाना चाहिए। तो अभी मैंने आपको बताया कि किसी को भी लकवा के इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो ये जो ट्रीटमेंट है, जो क्लॉट को डिज़ोल्व करने के लिए, घुलने के लिए जो इंजेक्शन है, वो हम कहीं पे भी पेरीफेरी जगह पे हम शुरू कर सकते हैं सीटी स्कैन या एमआरआई के बाद। एक लेटेस्ट और एक ट्रीटमेंट है जो बड़े क्लॉट है, क्लॉट की मात्रा ज़्यादा है पकड़ लीजिए वो, और ये इंजेक्शन से नहीं घुले तो हम ब्रेन में जाके उस क्लॉट को रिमूव कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें आ, एक सेंटर, वहाँ उसी सेंटर में जाना पड़ेगा जहाँ पे इस तरह का क्लॉट रिमूवल की फैसिलिटी है, जिसको हम मेडिकल टर्म में मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी बोलते हैं। तो उसमें हम क्या करते हैं कि ये हाथों की जो नसें हैं या ग्रॉइन से हम छोटे छोटे कैथेटर लेके ब्रेन तक पहुँच जाते हैं और क्लॉट को खींच के बाहर निकालते हैं, और उसके बाद जो ब्रेन के जो जहाँ पे खून सप्लाई होना बंद हो गया था वो दोबारा रिस्टोर कर देते हैं। इससे ब्रेन का जो डैमेज होने का चांसेस जो है वो काफ़ी कम हो जाता है। जो ब्रेन हम सेल्वेज कर सकते हैं, पकड़ लीजिए जो आपने जल्दी आ आ गए हैं और क्लॉट रिमूव कर दिया, तो उससे रिकवरी का चांसेस भी काफ़ी अच्छा होता है। ये जो दो ट्रीटमेंट के बारे में बताया, एक तो आपको इंजेक्शन जिसको हम थ्रोम्बोलाइसिस बोलते हैं और दूसरा है क्लॉट रिमूवल, ब्रेन में जाके क्लॉट को खींच के बाहर निकालना जिसको हम मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी बोलते हैं। ये एक काफ़ी स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है, गोल्ड स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है और मेडिकल में जितना एविडेंस है उसको हम देखेंगे तो ये one of the best evidence है, जिसमें कि आ, किसी को भी कोई तकलीफ़ होता है तो उसका इम्प्रूवमेंट का चांसेस काफ़ी ज़्यादा होता है। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ मैं बोल रहा हूँ आपको, ये जो है आप लिटरेचर देखेंगे तो वहाँ पे होगा। और वर्ल्ड में आ, कोई भी बेस्ट टू बेस्ट सेंटर में जाइए तो आपके किसी को भी स्ट्रोक किस तरह का क्लॉट की वजह से स्ट्रोक होता है तो उसका ट्रीटमेंट ये दिया जाता है और ये रिकमेंडेड है। तो इन शॉर्ट में ये बोलूँगा कि किसी को भी स्ट्रोक होता है या लकवा की हाँ अटैक आते हैं तो ये लक्षण जाने और इसको इग्नोर ना करें और जल्दी से जल्दी आपके नियर बाय जो स्ट्रोक रेडी सेंटर हैं जहाँ पे ये सारा फैसिलिटीज़ हैं वहाँ पे ज़रूर जाए। आपके जो डॉक्टर हैं, आपके जो फैमिली डॉक्टर हैं उससे ज़रूर सलाह करिए। और आ, मेरे हिसाब से तो ये भी अच्छा होगा कि आपको पहले से पता है कि इस तरह का किसी को तकलीफ़ होता है तो कहाँ जाना है, पहले से आपको जानकारी होगा तो, तो आपको आपके फैमिली मेम्बर्स या कोई भी फ्रेंड्स से आपसे पूछते हैं तो आप उनको सलाह दे सकते हैं। हम रखें आपका ख्याल।